नमस्कार दोस्तों, तनुवेज किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सर्दी के मौसम में बाजरे के आटे से तरह तरह के नमकीन और मीठे व्यंजन बनाए जाते हैं। ऐसी ही एक मीठे व्यंजन की रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ, जिसे हम बनाएंगे बाजरे के आटे और गुड़ से। बाजरे की टिक्की या बाजरे के पुए, ये नॉर्थ इंडिया का सर्दी में बनाए जाने वाला व्यंजन है जो बहुत हेल्दी होता है। बाजरे की टिक्की या बाजरे के पुए को बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़े बर्तन में दो कप बाजरे का आटा ले लिया है, जिसे छलनी से छान लिया है। तीन से चार कुटी हुई इलायची डाल देना है। एक चौथाई चम्मच नमक ऐड कर देंगे। दो चम्मच सफ़ेद तिल मिला दिए हैं। आधा कप गुड़ छोटे टुकड़ों में काट कर मिक्स कर दिया है। गुड़ को आप आधे कप पानी में अच्छे से घोल कर भी मिक्स कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेना है। दो कप बाजरे के आटे में एक कप पानी लग जाएगा। आटा अभी कुछ पतला बनाना है क्योंकि इसमें गुड़ छोटे टुकड़ों में काट कर डाला है, इसलिए गुड़ को मिक्स होने में समय लगेगा। पतला आटा बनाकर 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। 10 से 15 मिनट बाद चेक करेंगे और आटे को मसल मसल कर नीट कर लेंगे। अगर आटा अच्छे से बना होगा तो टिक्कियाँ फटेंगी नहीं और अच्छी गोल गोल बनेंगी, इसलिए आटा अच्छे से बनना ज़रूरी है। आटा कुछ गीला है इसलिए उसमें आधा कप बाजरे का आटा और मिक्स करेंगे और मिक्स करके अच्छे से नीट कर लेंगे। अब इस आटे को पूरी या रोटी बनाते हैं इस तरह का बनाकर तैयार कर लेना है।
एक ढक्कन से ढककर 10 मिनट के लिए एक तरफ रख देना है। 10 मिनट बाद चेक करेंगे, आटा सॉफ्ट हो गया है, अच्छे से फूल गया है। अब इस तरह से हाथ में लेकर छोटे-छोटे पोर्शंस को रोल करेंगे।
हाथ की हथेली के बीच में लेकर इस तरह से रोल करके छोटे-छोटे आकार के पेड़े बना लेंगे, या फिर चाकू की सहायता से छोटे-छोटे आकार के बराबर मात्रा के पेड़े काट लेना है।
सभी पेड़ों को हाथ पर तेल की चिकनाई लगाकर गोल-गोल बना लेना है और चिकना करके
हथेली पर लेकर पेड़े को चपटा करेंगे। दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं, मेरी रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और रेसिपी को पूरा देखिएगा।
हाथ में लेकर इस तरह से टिक्की का शेप देंगे, चपटा करके कुछ सूखे तिल इस पर लगा देने हैं। इस तरह सभी लोइयों की टिक्कियाँ बना लेंगे और एक प्लेट में रखते जाएंगे।
दोस्तों, बाजरे की टिक्की को इस तरह से हाथ पर एक पेड़ा रखकर धीरे-धीरे चपटा करते जाएंगे और टिक्की बना लेंगे, या फिर चौकी पर एक पेड़ा रख के इस तरह से चपटा करेंगे और टिक्की बनकर तैयार हो जाएगी। हाथ में लेकर किनारों को पतला करेंगे इस तरह से।
टिक्की के किनारे चपटे हो जाएंगे। बाजरे की टिक्की को आप बेलन से और चौकी से भी बना सकते हैं। बेलन पर थोड़ी सी चिकनाई लगाएंगे और इस तरह से बेल कर टिक्की बना लेना है।
और धीरे से किनारे उठाकर दूसरी प्लेट में रख लेंगे। इस तरह से सभी लोइयों को टिक्की बनाकर तैयार कर लेंगे। टिक्की के किनारे बिल्कुल चिकने और चपटे होने चाहिए। टिक्की की मोटाई ज़्यादा नहीं रखनी है। दोस्तों, बाजरे की टिक्की बनाना वैसे तो बहुत आसान है, लेकिन इसमें गुड़ की मात्रा का सही सही उपयोग होगा तो टिक्की बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। अगर आप गुड़ की मात्रा ज़्यादा कर देंगे, ज़्यादा मीठा कर देंगे तो गुड़ तलने के बाद कड़ा हो जाता है और टिक्कियाँ ठंडा होने के बाद कड़ी हो जाएंगी, इसलिए ज़्यादा मीठा डालने की आवश्यकता नहीं है। देखिए चौकी बेलन पर भी किस तरह से आसानी से टिक्कियाँ बना सकते हैं और बड़ी आसानी से उठ जाती हैं। एक और तरीका बता रही हूँ बाजरे की टिक्की बनाने का। एक कोई भी पॉलीथीन की पैकेट लेकर इस तरह से काट कर उसको फैला लें। तेल की चिकनाई लगाकर एक पेड़ा रखकर इस तरह से बेलन से हल्के हाथ से बेलें। पूड़ी से थोड़ा सा छोटा बेलना है, क्योंकि ज़्यादा बड़ी टिक्की बनाएंगे तो उसको उठाने में फटने का डर रहता है। किनारों को इस तरह से मिलाकर चिकना कर लें। अगर आप बेलन ना लगाएं तब भी ये टिक्की आसानी से हाथ से दबाने पर बन जाती हैं। दोस्तों, यहाँ मैंने बाजरे की टिक्की को बनाने की दो तीन विधि बता दी है। अब आपको जो अच्छा लगे, जो आसानी से बने उसको उपयोग में करें। टिक्की तभी बनाना शुरू करें जब आप तेल कढ़ाई में गरम कर लें तलने के लिए, क्योंकि टिक्की को अगर दूसरी प्लेट में रखेंगे तो वो चिपकने का डर रहता है और उठाने में फट जाती हैं। तो यहाँ मैंने टिक्कियों को तलने के लिए कढ़ाई गरम कर ली है। ये भारी तले की कढ़ाई या फिर कोई नॉन स्टिक कढ़ाई ले लें। तलने के लिए तेल डाल दें। तेल इतना होना चाहिए कि टिक्कियों को आसानी से तला जा सके। चपटी कढ़ाई लेंगे तो ज़्यादा अच्छे से टिक्कियाँ तल पाएंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो चेक करेंगे। तेल में एक छोटी सी आटे की गोली बनाकर डालेंगे। अगर वो एक साथ राइज होती है, ऊपर आ जाती है, तो तेल का तापमान सही है। अब इसमें तलने के लिए टिक्कियों को छोड़ेंगे। धीरे धीरे किनारे से एक एक टिक्की को छोड़ते जाएंगे। फ्लेम को मध्यम रखेंगे, क्योंकि जब हम ज़्यादा मात्रा में टिक्की छोड़ते हैं तो कढ़ाई का तापमान कम हो जाता है और कढ़ाई ठंडी हो जाती है। इसलिए मध्यम आंच करके कढ़ाई को अच्छे से गर्म करके ही टिक्कियों को छोड़ना है। एक बार में पाँच से छः टिक्कियाँ आसानी से कढ़ाई में तली जा सकती हैं। तीन से चार मिनट बाद कढ़ाई का तापमान मध्यम से कम कर दें।
जब टिक्कियाँ एक तरफ गोल्डन हो जाएं तो इनका साइड चेंज करके दोनों तरफ से गोल्डन फ्राई कर लेना है। जब टिक्कियाँ अच्छे से गोल्डन हो जाएं तो इनको निकाल कर एक अलग बर्तन में रख लेंगे। इस तरह सभी टिक्कियों को दो से तीन बैच में तलकर तैयार कर लेना है और ठंडा होने के लिए फैलाकर रख देना है। जब पूरी तरह से ठंडी हो जाए तभी इनको एयर टाइट डब्बे में बंद करके स्टोर कर सकते हैं।
दोस्तों, रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। कमेंट्स करके अपने सुझाव ज़रूर दीजिएगा कि आपने कभी बाजरे की टिक्की बनाई है और बनाई है तो कैसे बनाई है।
दोस्तों, बाजरे की इस टिक्की को अधिक मात्रा में बनाकर 10 से 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। गुड़ बाजरे की टिक्की बहुत ही स्वादिष्ट बनी है, क्रिस्पी है। दोस्तों, बाजरे की टिक्की को आप या तो खट्टी मीठी चटनी के साथ खा सकते हैं या फिर दही के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बाजरे से बनने वाला बहुत ही अच्छा स्नैक है ये, या चाय के साथ ऐसे ही इसको एंजॉय किया जा सकता है। तो आप भी इसे ट्राई ज़रूर करिए और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलिए। एक और नई रेसिपी कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ देखते रहिए तनुवेज किचन। Thanks for watching.